हेलो दोस्तों, technicalmasti चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, वीवो ने लॉन्च किया है अपना एक सस्ता बजट Smartphone जिसका नाम है vivo y01। तो आज करेंगे इसकी Unboxing, नजर डालेंगे basic features, look, design, camera पर और देखेंगे कैसा रहता है ये Smartphone आपके लिए। बॉक्स पैकिंग पर नजर डालें तो व्हाइट कलर का ये बॉक्स है जिस पर आपको मोबाइल का डिजाइन देखने को मिल जाता है। बैक साइड में थोड़े बहुत हेडलाइन फीचर्स को मेंशन किया हुआ है। 5000 mAh की बैटरी, 6.51 inch की आपको इसमें H D plus halo full view display दी गई है। फेस अनलॉक आपको इसमें मिल जाता है और ये हमारे पास सिर्फ ब्लू कलर वेरिएंट है। दो कलर वेरिएंट में आपको ये मिलेगा। Two G B RAM, thirty two G B का इंटरनल स्टोरेज आपको इसमें मिलता है। बॉक्स प्राइस पर नजर डालें तो twelve thousand nine hundred ninety nine rupees आपको बॉक्स पर प्राइस लिखी हुई मिलती है, लेकिन इसकी जो एक्चुअल प्राइस है वो हम वीडियो में आपको आगे बताएंगे। तो जल्दी से इसको करते हैं अनबॉक्स। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब का बटन नजर आएगा, उसको दबा दीजिए। बगल में बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए। ऐसी वीडियोस रेगुलर आपके लिए मैं यहाँ पर लाता रहता हूं। तो बिना समय गवाए जल्दी से करते हैं इसकी Unboxing स्टार्ट। बॉक्स ओपन करते ही सबसे ऊपर आपको एक मिनी बॉक्स नजर आता है जिस पर वीवो की ब्रांडिंग की गई है और इसके अंदर देखते हैं हमें क्या-क्या दिया गया है। तो ये है quick start guide, user manual, phone की सेफ्टी के लिए एक फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का कवर दिया गया है, काफी अच्छी क्वालिटी का। इसके बाद नजर आता है Smartphone जिसे हम फिलहाल रखते हैं साइड में। अंदर I M E I stickers दिए गए हैं और अंदर देखें तो यहाँ आपको एक चार्जर अडेप्टर नजर आएगा। ये नॉर्मल चार्जर है टेन वोल्ट का, फाइव वोल्ट टू एम्पियर की आउटपुट रेटिंग आपको इस चार्जर से मिलती है। इसके बाद आपको एक व्हाइट कलर की नॉर्मल माइक्रो यूएसबी केबल दी गई है। केबल की लेंथ और क्वालिटी काफी अच्छी मिल जाती है, लेकिन टाइप सी यूएसबी केबल मिलती तो बढ़िया रहता। और यहाँ पर लास्ट में आपको एक सिम इजेक्टर पिन नजर आएगी। और ये रहा Smartphone जो रैपर में कुछ इस तरह से पैक्ड है, इसे हम यहाँ से रिमूव कर लेते हैं। अब हमारे सामने मोबाइल का जो फ्रंट लुक है वो कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा, जिस पर आपको ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिलती है। स्क्रैच गार्ड भी पहले से लगा हुआ आपको मिल जाता है। इसके अलावा इन हैंड फील, ये हाथ में काफी कंफर्टेबल फील हो रहा है और काफी स्लिम Smartphone है। मोबाइल का बैक पैनल देखें तो यहाँ पर आपको प्लास्टिक बॉडी मिलती है और ये लाइनें आपको यहाँ पर नजर आएंगी जिन पर हल्के हल्के रेजेस हैं और साथ ही आपको यहाँ पर लाइट रिफ्लेक्शन भी देखने को मिलता है जिसमें आपको काफी अच्छे डिजाइन नजर आएंगे। नीचे वीवो की ब्रांडिंग की गई है, fingerprint sensor आपको इसमें नहीं दिया गया है। वहीं कैमरा सेटअप पे नजर डालें तो यहाँ आपको एक एट मेगापिक्सल का single camera with LED flash light दिया गया है। फ्रंट में ड्रॉप नॉच के अंदर आपको फाइव मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। मोबाइल के एज बेजल्स को देखें तो कॉर्नर से तो आपको काफी थिक बेजल्स नजर आएंगे, लेकिन जो नीचे चिन्ह है वो थोड़ी सी ज्यादा आपको नजर आती है। मोबाइल के कॉर्नर कुछ ऐसे आपको नजर आएंगे जहां आपको राइट साइड में पावर ऑन की प्लस वॉल्यूम रॉकर्स, ऊपर की साइड आपको सिम ट्रे मिलती है और इसे ओपन करके हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम सिम इजेक्टर टूल की मदद से इसे ओपन करते हैं तो देखते हैं ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिल जाते हैं, यानी कि आप दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड तीनों इस पर लगा सकते हैं। लेफ्ट साइड बिल्कुल खाली, कुछ भी नहीं दिया गया है और बॉटम में आपको 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और स्पीकर ग्रिल दिया गया है। मोबाइल को कर दिया है बूट। सबसे पहले इसकी जो ब्राइटनेस है इसे फुल कर देते हैं और ऑटो से यहाँ पर रिमूव कर रखा है। शॉर्टकट बार को देखें तो यहाँ पर आपको सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जहां आपको डार्क थीम का ऑप्शन भी दिया गया है। अगर आपको डार्क थीम पसंद है तो यहीं से आप इनेबल कर सकते हैं। इसके अलावा अब आपको करीब से इसकी डिस्प्ले को दिखाएं तो काफी ब्राइट और कलरफुल डिस्प्ले आपको इसकी मिल जाती है, जहां आपको 440 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है। आइकन कुछ इस तरह के आपको देखने को मिलेंगे। वहीं यूजर इंटरफेस को देखें तो स्क्रॉल अप करते ही आपको यहाँ पर सारे के सारे एप्लीकेशन नजर आएंगे। कुछ फालतू प्री इंस्टॉल ऐप भी यहाँ पर दिए गए हैं, हालांकि आप इन्हें अनइंस्टॉल कर सकते हैं। 60 हर्ट्ज का आपको इसमें रिफ्रेश रेट मिलता है। चलिए बात करते हैं इसके डिस्प्ले साइज की, तो 6.51 inch की आपको इसमें H D plus I P S L C D दी गई है, जिसका aspect ratio twenty is to nine, screen resolution seven twenty into sixteen hundred pixel और पिक्सल डेंसिटी 270 पीपीआई की दी गई है। स्क्रीन टू बॉडी रेशो 83.02% का आपको इसमें मिलता है। मोबाइल की हाइट है 163.9 मिलीमीटर, विड्थ इसकी 75.2 मिलीमीटर, 8.2 mm की थिकनेस और वेट है 178 ग्राम। Battery 5000 mAh की इस पर लगी हुई आपको मिल जाती है। इसके अलावा ये आपको दो कलर वेरिएंट में मिलेगा, सिफर ब्लू कलर वेरिएंट जो अभी हमारे पास है और दूसरा एलिजेंट ब्लैक कलर, जो आपको पसंद आए आप परचेस कर सकते हैं। चलिए अब इसकी सेटिंग को ओपन करते हैं। तो यहाँ पर हम इसकी सेटिंग को ओपन कर लेते हैं। तो सेटिंग का जो इंटरफेस है वो कुछ ऐसा आपको नजर आएगा, जहां आपको सारे के सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। इसमें हम चलते हैं सबसे नीचे, जहां अबाउट फोन सेक्शन दिया गया है। फन टच ओएस आपको इसमें मिलता है। 2.3 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर दिया गया है। चिपसेट MediaTek Helio P35 का मिलता है। Two G B RAM, thirty two G B का इंटरनल स्टोरेज, एक्सपेंडेबल मेमोरी आप इसमें पूरे वन टेराबाइट तक बढ़ा सकते हैं और स्टोरेज टाइप eMMC 5.1 का आपको दिया गया है। एंड्रॉइड वर्जन 11 आपको मिलता है। इसके अलावा 12 एनएम का fabrication, graphic power V R G eight three two zero के आपको इसमें दिए गए हैं। और अब इसका कैमरा ओपन कर लेते हैं। तो नॉर्मल मोड में हमने कैमरा ओपन कर लिया है और यहाँ पर जो क्लैरिटी है वो कुछ ऐसी आपको नजर आएगी, जहां आप ओनली फोर एक्स तक इससे जूम कर सकते हैं। कलर ठीक ठाक है, लेकिन मुझे जो वीवो की एक्चुअल क्लैरिटी होती है वो ऐसा क्लैरिटी यहाँ पर नहीं लग रही है। इसके अलावा आपको इसमें बुके इफेक्ट मिल जाता है, टाइम लैप्स का ऑप्शन दिया गया है, ब्यूटी मोड दिया गया है, लेकिन स्लो मोशन आपको इसमें नहीं मिलता है। फ्रंट सेल्फी कैमरा जो है 5 मेगापिक्सल का, आपको इसका फ्रंट सेल्फी कैमरा जरूर पसंद आएगा। जी हाँ, काफी कलरफुल और ब्राइट सेल्फी कैमरा है इसका। और यहाँ पर सेल्फी कैमरा से आप टू एक्स तक जूम भी कर सकते हैं। ये देखिए, तो जूमिंग भी आपको इसके फ्रंट सेल्फी कैमरा से मिलती है। कुछ सैंपल्स आपको दिखा देते हैं। तो ये हमने इसके फ्रंट सेल्फी कैमरा से ली है पिक्चर। तो यहाँ पर आप क्लैरिटी देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी क्लैरिटी आपको इसके सेल्फी कैमरा से देखने को मिल जाएगी। ये रही दूसरी पिक्चर, तो ये भी आप देख सकते हैं और ये भी यहाँ पर सेल्फी ली गई है। इसके अलावा जो रियर कैमरा से ली गई पिक्चर है वो कुछ ऐसी आपको देखने को मिलेगी। क्लैरिटी ठीक ठाक आपको मिल जाती है, लेकिन मुझे उतनी खास नहीं लगी इसके रियर कैमरा की पिक्चर जितनी यहाँ पर सेल्फी कैमरा दे रहा है। तो कैमरा आपको इसका ठीक ठाक एवरेज ही मिल जाता है। और अब आप इसका प्राइस जानना चाह रहे होंगे दोस्तों, ये ऑफलाइन स्टोर पर आपको मिलेगा मात्र आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का। हालांकि ऑनलाइन स्टोर पर भी ये बहुत जल्द आपको देखने को मिल जाएगा। और अब बात आती है ये smartphone हमें परचेज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। दोस्तों ये है वीवो ब्रांड जो कि काफी लंबे टाइम तक चलता है। जी हाँ, वीवो के जो smartphone होते हैं महंगे जरूर होते हैं, लेकिन काफी लंबे टाइम तक वीवो और ओप्पो के ही smartphone मैंने चलते हुए देखे हुए हैं। यहाँ पर थोड़ा सा प्राइस की तरफ ध्यान देना चाहिए। मात्र आप टू जीबी रैम दे रहे हैं और नौ हजार रुपये इसकी कीमत की हुई है। रैम आजकल टू जीबी कुछ भी नहीं होता, कम से कम तीन जीबी रैम आपको मिलनी चाहिए या फिर वर्चुअल रैम दे देते वो भी ठीक ठाक चल जाता, लेकिन नहीं दिया है। ऊपर से फिंगरप्रिंट सेंसर आपने नहीं दिया है, अगर फिंगरप्रिंट सेंसर भी होता तो बढ़िया रहता। बाकी बिल्ड क्वालिटी मुझे मोबाइल की काफ़ी अच्छी लगी, मजबूत मोबाइल लग रहा है और हाथ में आप अच्छे से इसे कैरी भी कर सकते हैं। इसके अलावा तो आपकी पसंद मैटर करती है। डिस्प्ले क्लैरिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी, कैमरा इसका सेल्फी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। बाकी बैटरी भी आपको इसमें ठीक ठाक फाइव थाउजेंड एम एच की मिल जाती है। नौ हज़ार रुपये के अंदर ना होकर ये अगर आपको आठ हज़ार रुपये में मिलता है तो मैं ये बेस्ट smartphone कहूँगा। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपके जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे आपको मोबाइल परचेज करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में अगली Unboxing के साथ। तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।